नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है और हार्दिक स्वागत भी है। इस बार हम आपके लिए लेकर आए हैं लोहड़ी 2023 पर्व से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी और इससे संबंधित पारंपरिक कथाएं। पौष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को लोहड़ी का पर्व भी मनाया जाएगा। 2023 में यह पर्व 14 जनवरी को मनाया जाएगा। यह त्यौहार मकर संक्रांति से एक दिन पहले मनाया जाता है। इस त्यौहार को लोग बहुत ही खुशी व उल्लास के साथ मनाते हैं। इस त्यौहार को मनाने के लिए रात के समय खुले स्थान पर आसपास के लोगों के बीच आग जलाई जाती है और उसके चारों तरफ लोग नृत्य करते हैं, भांगड़ा करते हैं, गिद्धा डालते हैं और गीत गाते हैं। इस समय रेवड़ी, मूंगफली, लावा आदि खाए जाते हैं। लोहड़ी मनाने की अलग अलग परंपराएं अलग अलग जगहों पर हैं। यह त्यौहार दुल्ला भट्टी व माता सती की कहानी से भी जुड़ा हुआ है। लोहड़ी वैसे तो पंजाबियों का प्रमुख त्यौहार है, लेकिन इसे पूरे उत्तर भारत में काफ़ी हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि लोहड़ी के दिन आग क्यों जलाई जाती है? आइए जानते हैं इसके पीछे की पौराणिक कथा के बारे में। पौराणिक कथा के मुताबिक एक बार राजा दक्ष ने यज्ञ करवाया था, लेकिन इसमें उन्होंने अपने दामाद शिव और पुत्री सती को आमंत्रित नहीं किया था। इस बात से नाराज होकर सती अपने पिता के पास जवाब लेने पहुंची। वहां पति शिव की निंदा वह बर्दाश्त नहीं कर पाई और उन्होंने खुद को भी उसी यज्ञ में भस्म कर दिया। सती की मृत्यु का समाचार सुन भगवान शिव ने वीरभद्र को उत्पन्न कर उसके द्वारा यज्ञ का विध्वंस करा दिया। ऐसा किसी के साथ ना हो, इसलिए हर साल लोहड़ी पर आग जलाई जाती है ताकि फिर इस आग में कोई लड़की ना जले। साथ ही लोहड़ी पर बेटी और दामाद को आमंत्रित भी किया जाता है। इस लोहड़ी की पारंपरिक कथा में एक और दूल्हा भट्टी की कहानी है, आइए उसे भी सुनते हैं। इस दिन आग जलाकर उसके आसपास डांस किया जाता है। इसके साथ ही इस दिन आग के पास घेरा बनाकर दूल्हा भट्टी की कहानी सुनाई जाती है। लोहड़ी पर दूल्हा भट्टी की कहानी सुनने का खास महत्व होता है। मान्यता है कि मुगल काल में अकबर के समय में दूल्हा भट्टी नाम का एक शख्स पंजाब में रहता था। उस समय कुछ अमीर व्यापारी सामान की जगह शहर की लड़कियों को बेचा करते थे। तब दूल्हा भट्टी ने उन लड़कियों को बचाकर उनकी शादियां करवाई थी। तब से हर साल लोहड़ी के पर्व पर दूल्हा भट्टी की याद में उनकी कहानी सुनने की भी परंपरा चलती चली आ रही है। तो भक्तगण, ये थी हमारी लोहड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी और पौराणिक कथा। आपको कैसी लगी अपनी राय कृपया प्रकट करें और साथ ही साथ अगर आपको लोहड़ी से संबंधित ये पारंपरिक और पौराणिक कथा और जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को भी कृपया सब्सक्राइब करें। इन्हीं सब के साथ अब हम आपसे विदा लेते हैं और अगली पौराणिक कथा के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।